Hello students, welcome in Nav Bharti family. I am Priya Sharma and I am your chemistry teacher. हम लोग पढ़ रहे हैं class 11th की केमिस्ट्री का chapter second, that is atomic structure. तो atomic structure का फर्स्ट पार्ट यानी उसका इंट्रोडक्शन हो चुका है, ये इसका सेकंड लेक्चर है। सेकंड लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे discovery of electron, that is study of cathode rays, है ना। तो कैसे डिस्कवरी हुई इलेक्ट्रॉन्स की, किसने डिस्कवरी की इलेक्ट्रॉन्स की, ये सब हम इसके अंदर जानेंगे। साथ ही हम जानेंगे कैथोड रेज के बारे में और कैथोड रे ट्यूब के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए, अगर बात की जाए सबसे पहले तो ये जो दो इंसान आपको दिख रहे हैं, विलियम क्रुक्स और जे जे थॉम्सन, इन्होंने ही जो है मतलब पाया था कैथोड रे एक्सपेरिमेंट, इन दोनों ने मिलकर किया था, ठीक है। Atom was found to be, atom was found to be divisible, है ना। एटम जो है डिविजिबल हुआ। दूसरा लिमिटेशन जो थी ये डाल्टन एटॉमिक थ्योरी की भी थी, ठीक है। तो जे जे थॉम्सन और विलियम क्रुक्स ने जो है कैथोड रे एक्सपेरिमेंट किया था बेसिकली, है ना। इलेक्ट्रॉन की खोज का मैं नहीं कह रही हूँ, मैं सिर्फ इतना कह रही हूँ कि जो, अ, बेसिकली, अ, कैथोड रे एक्सपेरिमेंट था वो इन दोनों ने मिलकर किया था। अब देखिए नेक्स्ट चीज, अब ये कैसे इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई, है ना, क्या इसके पीछे की कहानी है, आज हम वो सब चीजें जानेंगे एकदम बेसिक से, जो स्टोरीज बहुत कम लोगों को पता होती है। देखिए आपको ये पिक्चर दिख रही होगी, है ना, एक तरफ पादरी है और एक तरफ जो है ये बिजली है, जो बिजली गिरती है आसमान में वो है, जिसको हम थंडर भी बोलते हैं, है ना। क्या बोलते हैं? थंडर भी बोलते हैं। तो आप देखो ये बिजली जब गिरती थी ना, क्या होता था कि अमेरिका में बहुत सारी बिजली गिरती थी, ठीक है, बहुत बिजली गिरती थी। लेकिन तब लोग क्या बोलते थे, जैसे वहां पर तो क्रिश्चियंस होते थे, जो पादरी लोग क्या बोलते थे कि भाई ये भगवान हमसे नाराज है इसलिए बिजली गिरती है। तो पादरी के पक्ष में एक पार्टी थी और इसके विपक्ष में थी साइंटिस्ट लोगों की पार्टी, ठीक है। तो यहाँ पर दो गुट में जो है पार्टी बट गई थी। पहली थी जो इनके पक्ष में थी, जो लोग कहते थे, जो पादरी कहते थे कि जो ये बिजली गिरती है ये भगवान जब नाराज होते हैं तब गिरती है, भगवान हमसे नाराज हैं तो इनको खुश करने के लिए ये करो वो करो, पैसा दो, ये करो, इस तरीके से कुछ लोग ठगते थे जो कि, अ, पादरी के अंडर में आते थे, ठीक है। तो कुछ लोग तो पादरी की बातों का विश्वास करते थे, लेकिन कुछ लोग थे जो पादरी की बातों का विश्वास नहीं करते थे, वो थे साइंटिस्ट लोग, ठीक है। और उन्हीं में से सर जे जे थॉम्सन भी जो है आते थे, ठीक है। तो हुआ ये कि ये, ये दोनों गुट एक दिन आमने सामने हो गए, ठीक है। ये दोनों गुट जो है आमने सामने हो गए, मतलब कि ये वर्सेस पादरी वर्सेस जो है साइंटिस्ट का ग्रुप हो गया, ठीक है।
तो हुआ ये कि पादरी ने कहा कि भाई ये तुम झूठ कैसे कह रहे हो कि बिजली जो है भगवान नहीं गिराता है, भगवान ही तो गिराता है बिजली। लेकिन जो साइंटिस्ट का झुंड था, जो साइंस पे बिलीव करता था, उन लोगों ने बोला नहीं, ये हम जो है लैब में भी पैदा कर सकते हैं। तो पादरी ने बोला ठीक है भाई, मतलब इन जो इस साइड ग्रुप के लोग थे पादरी की साइड के, इन्होंने बोला ठीक है भाई, अगर आप लोग जो है लैब में अगर इस बिजली को अगर उत्पादन कर दो, बिजली को प्रोड्यूस कर दो ना, तो हम आपको ही भगवान मान लेंगे। तो इस तरीके का कन्वर्जेशन कुछ कहते हैं कि हुआ था। तो उस टाइम जो है, उस टाइम सब लोगों ने जो है उसी टाइम बोल दिया था कि ठीक है हम लोग जो है प्रोड्यूस करेंगे बिजली अपने लैब में। लेकिन उस सब लोगों में, साइंटिस्ट लोगों में सर जे जे थॉम्सन भी थे। सर उनको उस टाइम नहीं कहा जाता था, पहले उनको इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी से पहले उनको हम कहते थे जे जे थॉम्सन, ठीक है। ये जो रिस्पेक्ट है, ये जो सर लगा गया है, ये बाद में लगा गया है जब उन्होंने डिस्कवरी कर ली इलेक्ट्रॉन की। तो जे जे थॉम्सन जो थे उनके दिमाग में आ गया कि भाई अब मुझे जो है एक्सपेरिमेंट करना है, ठीक है। तो जे जे थॉम्सन लग गए बिल्कुल दुनिया को दिखाने के चक्कर में या उन लोगों को दिखाने के चक्कर में कि भाई आप लोग जो है गलत कह रहे हो, ये भगवान का काम नहीं है, ये साइंस का काम है, ये साइंस का कुछ लॉजिक है और यही लॉजिक हम यूज करके लैब में भी जो है, लैब में भी हम लोग बना सकते हैं ये बिजली। तो सबका बिल्कुल एक चैलेंज हो गया था। तो क्या हुआ, क्या किया जे जे थॉम्सन ने, बहुत सारी स्टडी की, ठीक है, और बाद में क्या आया, एक कैथोड रे एक्सपेरिमेंट आया। क्या आया, कैथोड रे एक्सपेरिमेंट आया। हुआ यूँ कि तो हुआ यूँ कि सर जे जे थॉम्सन ने एक एक्सपेरिमेंट सेटअप किया जिसके अंदर क्या था, आप देखोगे, जिसके अंदर था एक ये डिस्चार्ज ट्यूब थी। ये जो ट्यूब आपको दिख रही है ये वाली, ये डिस्चार्ज ट्यूब है, ये कांच की एक ट्यूब है, ठीक है। यहाँ पर इसने क्या किया था सर, सर जे जे थॉम्सन ने कि कैथोड लगाया, देखो ये रहा कैथोड और एक लगाया इन्होंने एनोड, ये वाला एनोड है, ठीक है, ये लगाया इन्होंने एनोड। तो इन्होंने क्या किया कि इस कैथोड और एनोड को बैटरी से जोड़ दिया, और ये जो बैटरी है ना इसमें बहुत ज्यादा वोल्टेज है, मतलब हाई वोल्टेज है, ठीक है। और जो ये कांच की जो बेसिकली ट्यूब है इसके अंदर जो प्रेशर है, प्रेशर जो है वो बहुत ही कम है। ये पूरा सेटअप है। बेसिकली सबसे पहले उन्होंने क्या दिमाग लगाया सर जे जे थॉम्सन ने कि जो बादलों में, बादल के भी पार जो बिजली कड़कती है ना, वहाँ पर एक तो वैक्यूम की जरूरत होती है, ठीक है, दूसरी प्रेशर लो होना चाहिए, और जहाँ जो उस साइड में गैस है ना वो कैसी गैस है, इनर्ट गैस है। तो ये तीन कंडीशन इन्होंने देखी। पहली कंडीशन क्या थी, वैक्यूम था, दूसरी कंडीशन थी कि प्रेशर जो था वो कम था, और तीसरी कंडीशन ये थी कि गैस जो थी वो इनर्ट गैस थी, ठीक है ना। इनर्ट गैस समझते हो आप, हीलियम है ना, ये सब गैसेस। तो इन्होंने क्या सोचा कि इन तीनों चीजों को हम जो है लैब में भी जुगाड़ कर सकते हैं इन चीजों का। तो उन्होंने क्या किया, वही कांच की पूरी एक डिस्चार्ज ट्यूब ले ली, इसके अंदर इन्होंने इनर्ट गैस भर दी, ठीक है, और प्रेशर कर दिया इन्होंने कम, और इसके लिए इन्होंने वैक्यूम पंप भी जो है लगा दिया, ये वैक्यूम पंप लगा दिया इन्होंने, ताकि जो है पूरा मेंटेन हो सके, क्या प्रेशर लो मेंटेन हो सके, ठीक है। ये जो स्क्रीन है ना, ये इन्होंने साइड में लगा दी, जेड एन एस की जिंक सल्फेट की स्क्रीन लगा दी इन्होंने, ठीक है, और ऐसे करके पूरा सेटअप कर दिया। इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, ठीक है, यहाँ से कैथोड से ये रे जैसे ही निकली, ठीक है, जैसे ही ये कैथोड से रे निकली, हुआ यूँ कि पूरे के पूरे मतलब शीशे में एकदम थंडर आ गया, मतलब बिजली जो है वो फ्लो होने लग गई, बिजली कड़क गई। कहने का मतलब जैसे आसमान में बिजली कड़कती है वैसे ही यहाँ पर फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ था। हालाँकि ये फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन तो बाद में पता चला था, लेकिन उस टाइम जैसे ही ये सेटअप किया ना, जैसे ही बैटरी से जोड़ा और हाई वोल्टेज दिया, वैसे ही जो है कैथोड से जो है रे निकलने लगी और बहुत ही ज्यादा मतलब थंडर पैदा हुआ। थंडर यानी बिजली कड़की, इसके अंदर जो है बिल्कुल कांच से टकराकर एकदम जैसे बिजली कड़कती है उस हिसाब से यहाँ पर पूरा सिस्टम हुआ। तो उसने सारे पादरियों को बुलाया और दिखा दिया कि देखो भाई मैंने ये प्रूफ कर दिया, ठीक है। और उसके बाद से उनको सर जे जे थॉम्सन कहा जाने लगा, ऐसा कहा जाता है। फिर ये वो यहीं पर नहीं रुके, वो उन्होंने ये सोचा कि ठीक है चलो मैंने ये एक्सपेरिमेंट तो करके बता दिया लोगों को कि ठीक है भाई कैथोड से रेज निकल रही हैं, बात आ गई समझ में। पर वो ये चाहते थे, कहते हैं ना कोई इंसान अगर कोई खोज कर ले तो उसकी जिज्ञासा बढ़ती जाती है, ठीक है ना। तो हुआ यूँ कि वो यहीं पर नहीं रुके, उन्होंने आगे और खोज करी। उन्होंने देखा कि भाई जो ये रेज निकल रही हैं, जो इतनी मतलब थंडर पैदा हो रहा है, तो ये मतलब इस किस चीज से बनी है ये, है ना, कौन से पार्टिकल्स से बनी है ये। और दूसरी चीज वो ये भी जानना चाह रहे थे कि जो ये रे निकल रही है ना, इनका नेचर कौन सा है, वेव नेचर है या पार्टिकल नेचर है। तो ये बहुत सारी चीजें जो है जानना चाह रहे थे। तो इन्होंने क्या किया आगे और एक्सपेरिमेंट की जिसको हम पढ़ेंगे। एक्सपेरिमेंट्स के रिजल्ट क्या थे, एक्सपेरिमेंट सेटअप हम पढ़ चुके हैं, एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट क्या थे वो अब हम देखेंगे। देखो पहला उन्होंने क्या किया, पहला उन्होंने ये किया कि क्या पता लगाया प्रॉपर्टीज ऑफ कैथोड रे में। पहली चीज क्या पता लगाई उन्होंने एक्सपेरिमेंट करने के बाद उन्हें क्या क्या पता चला। पहली चीज ये पता चली कि कैथोड रे ट्रेवल करती है स्ट्रेट लाइन में, एकदम स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। अब वो कैसे पता चली इनको, देखो यहाँ पर हुआ क्या, इन्होंने वही बैटरी लगाई, इन्होंने क्या किया, आपको पता है जो पादरी होते हैं बेसिकली क्रिश्चियंस होते हैं, वो इस तरीके का यूज करते हैं, है ना, इस तरीके का लॉकेट यूज करते हैं। इन्होंने वही लॉकेट जो है यहाँ प्लेस किया इधर, ठीक है, वही लॉकेट इन्होंने यहाँ प्लेस किया। इन्होंने क्या देखा कि कैथोड रे जो पूरा सेटअप होने के बाद में जो कैथोड रे यहाँ से निकल रही है ना, इधर से जो कैथोड रे इधर से निकल रही है, ठीक है। वो क्या होता है, इस कैथोड रे से निकलने के बाद में जो इन्होंने यहाँ पर वो अपना लॉकेट रखा था, प्लेस किया था, माउंट कर दिया था, तो उसकी परछाई इनको यहाँ दिख रही थी, एनोड पे उसकी परछाई दिख रही थी, ठीक है। मतलब जो ये जेड एन एस है ना, उसकी स्क्रीन पर इसकी परछाई दिख रही थी। तो इनको क्या समझ में आया कि भाई मतलब रेज से छूकर परछाई निकल रही है, तो इस तरीके का जो नेचर है ना वो तो वेव का तो होता नहीं है, इस तरीके का नेचर वेव का तो होता नहीं है, कुछ ना कुछ तो है। उनके दिमाग में आ गया। और उनको ये भी पता चल गया कि भाई सीधी सी बात है कि मैंने जो माउंट किया था अपना लॉकेट है ना, वो एकदम स्ट्रेट जगह पे किया था, एकदम सीधी जगह पे यहाँ पर। और ऑफ कोर्स ये बात है कि रेज पूरी इधर आई है, मतलब रेज एकदम स्ट्रेटली उनकी तरफ बढ़ी है आगे, ठीक है। तो हो सकता है उनके दिमाग में ये चीज आ गई कि अगर रेज जब सीधी तरीके से आई है तो मतलब कि वो रेज एकदम स्ट्रेट आई है, क्योंकि अगर सपोज करिए उन्होंने यहाँ पर प्लेस कर दिया है ना, और अगर यहाँ पर शेडो नहीं बना, इधर शेडो नहीं बना, तो मतलब कि रेज जो है कहीं भी जा रही होंगी, लेकिन ऐसा नहीं था, रेज एकदम स्ट्रेट थी, तभी तो बिल्कुल उसको छू के और उस तरीके का उन्होंने शेडो बना लिया। तो कहने का मतलब है जो रेज थी वो स्ट्रेट थी, इस बात से पता चला कि चल गया था। अब चलते हैं नेक्स्ट चीज पे, और क्या थे एक्सपेरिमेंट्स के। देखो सेकंड चीज उन्होंने ये पता लगाई कि जो कैथोड रे है, बेसिकली कैथोड रे है वो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स हैं। कैसे पता चला कि जो कैथोड रे है वो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है? उन्होंने क्या किया, सबसे पहली बात उन्होंने एक एक्स्ट्रा बैटरी लगा दी। आप देखो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पर इन्होंने एक एक्स्ट्रा बैटरी लगा दी, दिख रहा है आपको? यहाँ पर एनोड एक, एक ये बैटरी तो लगी हुई है ही, यहाँ पर इन्होंने एक अलग बैटरी लगा दी, ठीक है ना, जो कि किस साइड थी, इस इलेक्ट्रोड के साथ में थी, ठीक है। हुआ यूँ कि वही पूरा सेटअप था, इन्होंने जो है रेज निकाली, जो कैथोड रे आ रही थी ना, आप देखो जो ये कैथोड रे आ रही थी बेसिकली है ना, ये कैथोड रे जैसे ही इन्होंने यहाँ पर ये बैटरी चार्ज लगाई ना, जैसे ही इन्होंने ये वाली बैटरी लगाई तो यहाँ तो पॉजिटिव चार्ज आ गया और इधर नेगेटिव चार्ज आ गया, ठीक है। तो ये पूरी जो इलेक्ट्रोड है वो चार्ज हो गई, ठीक है। तो हुआ ये जो कैथोड रे इधर से आ रही थी वो पूरी की पूरी डिफ्लेक्ट हो गई, पूरी की पूरी शिफ्ट हो गई किधर, ये पॉजिटिव के साइड में, ठीक है। अब आप मुझे बताओ कि ये तो पता था कि हमें जो रेज आ रही है वो नेगेटिव की तरीके से आ रही है, कैथोड तरीके से आ रही है, ठीक, तो वो नेगेटिव ही चार्ज होगी, लेकिन फिर भी उसको प्रूफ करना था। तो क्या हुआ, आपको पता है जो नेगेटिव अगर कोई चार्ज है तो वो पॉजिटिव की तरफ ही अट्रैक्ट होता है ना, और ये रेज जो किसकी तरफ अट्रैक्ट हो रही थी, पॉजिटिव की तरफ, पॉजिटिव की तरफ। तो मतलब उस चीज से वो समझ गया कि भाई साहब यहाँ पर तो ये जो रेज हैं वो कैसी हैं, वो रेज हैं नेगेटिवली चार्ज, तभी तो ये पॉजिटिव की तरफ ज्यादा अट्रैक्ट हो रही हैं, ज्यादा क्या पूरी अट्रैक्ट हो गई पॉजिटिव की तरफ, है ना। तो इस चीज से हमें क्या पता चल गया कि भाई जो ये कैथोड रे हैं ये नेगेटिवली चार्ज्ड हैं। कैसी हैं ये? नेगेटिवली चार्ज्ड हैं, ठीक है ना। तो आई बात समझ में, ये सेकंड रिजल्ट समझ में आया। अब देखो, देखिए थर्ड सेटअप में इसने क्या किया, इसने ये किया कि ऑब्वियस सी बात है बाकी सब सिस्टम सेम था। इसने क्या किया, ये यहाँ पर आपको मैग्नेट दिख रही होगी, इसने ये मैग्नेट लगा दी। इस मैग्नेट को क्या बोलते हैं, हॉर्स शू मैग्नेट। क्या बोलते हैं, हॉर्स शू मैग्नेट, ठीक है। तो इसने ये वाली मैग्नेट यहाँ पर लगा दी। अब क्या देखा, ऑब्वियस सी बात है ये मैग्नेट इसने लगा दी, तो जैसे ही जो यहाँ पर कैथोड रे से जो रेज आ रही थी ना, बेसिकली ये जो रेज आ रही हैं, ये क्या किया, ये पूरी की पूरी मैग्नेट की तरफ जो है बिल्कुल डिफ्लेक्ट हो गई, मैग्नेट की तरफ डिफ्लेक्ट हो गई। और आपको पता है कोई भी जो वेव होती है ना वो कभी भी मैग्नेट की तरफ डिफ्लेक्ट नहीं होती है। इससे ये पता चल गया कि जो ये रेज थी बेसिकली इनका नेचर कौन सा था, पार्टिकल नेचर था। कौन सा नेचर था, पार्टिकल नेचर था, ठीक है। इससे ये पता चल गया। और दूसरा ये भी पता चल गया कि ये जो रेज है बेसिकली ये डिफ्लेक्ट हो रही थी टुवर्ड मैग्नेट, तो इससे ये रिजल्ट भी आ गया था। तो देखते हैं अब आगे और क्या-क्या रिजल्ट्स निकले हैं। देखिए हम जो चीजें हैं बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ रहे हैं ताकि आपको एक-एक चीज समझ में आ जाए, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। दूसरा क्या है, देखो दूसरे में क्या है, आप देखो दूसरा ये था कि cathode ray show heating effect. Heating effect भी जो है कैथोड रे शो कर रही थी। अब कैसे क्या किया गया, पूरा सेटअप वही था, बस यहाँ पर मेटल फॉइल लगा दी गई, ठीक है। जब मेटल फॉइल हमने प्लेस करी कैथोड रेज में तो क्या हुआ, जैसे ही यहाँ पर रेज आई ना तो इस मेटल फॉइल का जो टेम्परेचर है वो एकदम गर्म हो गया, एकदम हॉट हो गया, है ना। टेम्परेचर बढ़ गया, टेम्परेचर बढ़ गया तो बिल्कुल ये कैसी हो गई, एकदम हॉट हो गई, ठीक है, हॉट हो गई। तो आप सोचो आप कि ये चीज हो गई तो डाल्टन का दिमाग खनक गया, सॉरी अगर ये चीज हो गई ना तो जे जे थॉम्सन का दिमाग एकदम खनक गया। वो ये बोला कि भाई मतलब ऑब्वियस सी बात है, जो मैंने रेज, जो ये कैथोड रे से रेज आ रही है उससे ये मेटल फॉइल जो है बिल्कुल हीट जनरेट हो रही है, मतलब कि कुछ तो है। तो उसको ये तो पता चल गया था कि जो ये कैथोड रे है ना ये हीटिंग इफेक्ट शो करता है, इसको ये भी चीजें पता चल गई थी। अब नेक्स्ट क्या पता चला था उसे, उसे नेक्स्ट ये पता चला कि जो ये कैथोड रे है ना वो आयोनाइज करती है गैसेस को थ्रू विच दे ट्रेवल। मतलब आप देखो इसके अंदर मैं आपको बताती हूँ, उसको ये पता चल गया था, सेटअप सेम था पहले की तरह ही। अब इसके अंदर जो है ना उसने क्या किया, सबसे पहले तो देखो उसने क्या किया, मैं आपको बताऊं कि ये जो हीलियम है ना, हीलियम, इसके अंदर इसने हीलियम की गैस भरी। क्यों भरी हीलियम की गैस, सबसे पहले बताऊं कि इसने सोचा कि जो ये वोल्ट लग रहा था ना ये बहुत हाई वोल्ट लग रहा था, तो इसने सोचा कि भाई आपको पता है अपने घरों में कितनी वोल्ट आती है, 230 वोल्ट आता है, ठीक है ना, दो सौ वोल्ट, तो 230 वोल्ट का ही झटका बहुत बड़ा झटका होता है। तो आप सोचो उसने इनिशियली अप्लाई किया था कम से कम 10,000 वोल्ट, दस हजार वोल्ट, हाँ, तो इतना उसने इनिशियली अप्लाई किया था। तो उसने सोचा कि भाई ये बहुत ज्यादा खपत है, तो उसने क्या किया, उसने ये देखा कि भाई जो हीलियम है ना, इसको अगर ये इनर्ट गैस की तरह यूज करे इस आ, मतलब ये जो डिस्चार्ज ट्यूब है इसके अंदर, तो कम वोल्ट में भी जो है ना काम चल सकता है। मतलब दो से दो हजार से तीन हजार के बीच में भी जो है काम चल सकता है, किसका, वोल्ट का। तो इसने क्या किया, हीलियम को इसके अंदर भरा। हुआ यूँ कि जैसे ये कैथोड की रेज आई ना, और इधर जो है एटम थे हीलियम के, तो क्या हुआ, जैसे ये रेज आई तो इसने क्या किया कि इसके एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन सब थे, तो इसने क्या किया, इसके इलेक्ट्रॉन को निकाल के बाहर फेंक दिया और इसके अंदर जो पॉजिटिव चार्ज था बस वो रह गया एटम के बीच में। मतलब एटम के अंदर जो है, एटम को क्या कर दिया, बिकम पॉजिटिव आयन, एटम को आयनाइज कर दिया। दोबारा समझाती हूँ, जो ये रेज आई थी, ठीक है ना, जो ये रेज आई हैं, उसने इस एटम को, इस एटम के अंदर से इलेक्ट्रॉन को निकाल दिया, ठीक है, और इसको क्या बना दिया, पॉजिटिव आयन बना दिया, ठीक है ना। रेज ने, कैथोड रेज ने जो एटम था हीलियम का, उसमें से इलेक्ट्रॉन निकाल दिया और इसको कैसा बना दिया, पॉजिटिव आयन। मतलब कि इसने जो अंदर गैस थी ना, हीलियम की गैस थी, उसको क्या कर दिया, आयोनाइज कर दिया। क्या कर दिया, आयोनाइज कर दिया। देखिए जब ये पूरे एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट आए ना, तब तक सर जे जे थॉम्सन ये आ, मतलब आइडिया लगा चुके थे कि इसका जो नाम है नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल का, वो नाम है इलेक्ट्रॉन। क्या है, इलेक्ट्रॉन। वो ये नामकरण इसका कर चुके थे। दूसरा इन्होंने ये भी कहा था कि कैथोड रे ट्यूब हम इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि ये जो रेज है वो किससे निकली हुई है, कैथोड की साइड से। किससे निकली हुई है, कैथोड की साइड से, इसलिए हम इसे कैथोड रे ट्यूब भी बोलते हैं। तो ये दो चीजें हो चुकी थी। सर जे जे थॉम्सन ने एक तो इलेक्ट्रॉन नाम दिया था इन रेज को, दूसरा इसे कैथोड रे ट्यूब क्यों बोला था इस पूरे सेटअप को, क्योंकि जो रेज थी वो कैथोड की साइड से निकली थी। दूसरा इलेक्ट्रॉन्स को हम कैथोड रेज भी बोलते हैं, क्यों, क्योंकि ये कैथोड की साइड से निकली थी तो इसलिए कैथोड रे बोलते हैं। तो I hope आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा। बस यही सारे एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट थे सर जे जे थॉम्सन जी के। तो चलो अब हम पढ़ते हैं आगे। देखो हुआ यूँ कि सर जे जे थॉम्सन किसी आप किसी को अपना इंटरव्यू देने के लिए गए और उनसे पूछा गया कि सर आप जो इलेक्ट्रॉन का नाम ले रहे हो, आ, सब कुछ आप बता रहे हो उसके बारे में, तो आप ये भी बताइए ना कि उसका मास क्या है, ठीक है, और आप ये भी बताइए कि सर ना उस पर चार्ज क्या है। तो ऐसे करके हुआ यूँ कि बेसिकली जो सर जे जे थॉम्सन थे उनका दिमाग खनका। उन्होंने सोचा बात तो आप सही कह रहे हो, बात तो सही पूछी है इस इंसान ने, तो वो जुट गए। वो इसका जो बेसिकली और चार्ज पता करने के लिए जुट गए। लेकिन हुआ यूँ कि वो क्या कर पाए, उसका ई बाय एम रेशियो, मतलब E by M ratio, charge by mass ratio निकाल पाए। इलेक्ट्रॉन का ये चार्ज बाय मास रेशियो ही निकाल पाए, क्योंकि सर जे जे थॉम्सन ने अपनी जिंदगी में जो है चार्ज बाय मास रेशियो ही निकाला है, उसके बाद उनकी डेथ हो गई थी। तो चलिए पढ़ते हैं, determine the value of E by M ratio.
देखो ये पूरा सेटअप था और इस सेटअप में क्या हुआ था, यहाँ पर तो था कैथोड, यहाँ था एनोड, ठीक है। यहाँ इसने अप्लाई किया था इलेक्ट्रिक फील्ड, यहाँ अप्लाई किया था इसने मैग्नेटिक फील्ड, आप मैग्नेट देख सकते हो। यहाँ इसने देखा था फ्लोरेसेंट स्क्रीन लगा रखी थी जिसको हम बोलते हैं जेड एन एस, ठीक है ना। तो देखो इस तरीके का पूरा सेटअप था और कैथोड और एनोड को इसने बैटरी से अटैच कर रखा था। पहली सिचुएशन ये बनी कि जब हमने ओनली क्या अप्लाई कर रखा था, इलेक्ट्रिक फील्ड, और मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई नहीं कर रखा था। उस केस में क्या हुआ कि जितने भी जितनी भी यहाँ से निकल रही थी कैथोड रेज, वो सारी की सारी कहाँ चली गई, इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ, और हमें कौन सा पॉइंट मिल गया, ये एक्स पॉइंट मिल गया, ठीक है। ये सारी की सारी इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ चली गई और हमें कौन सा पॉइंट मिला, एक्स पॉइंट मिला। बात समझ में आई? जब हमने क्या अप्लाई किया था, इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया था, ठीक है। जब हमने क्या अप्लाई किया था, सेकंड बार में हमने क्या किया, इलेक्ट्रिक फील्ड को तो हमने हटा दिया, हमने क्या अप्लाई किया, ओनली मैग्नेटिक फील्ड। क्या अप्लाई किया, मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया। देखो मैं लिखती हूँ यहाँ पर, सेकंड केस क्या है, सेकंड केस क्या है, जब मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो जब मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई हुआ ना, तो जो ये रेज थी सारी, ये रेज किधर चली गई, इधर मैग्नेट की तरफ, ठीक है। और हमें कौन सा पॉइंट मिल गया, ये जेड पॉइंट मिल गया, ठीक है। उस टाइम तक इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई नहीं हो रखा था। तो सेकंड कंडीशन कब बन गई, जेड पॉइंट कब मिला हमें, जबकि हमने मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर रखा था। बात आई समझ में? अब देखो, जब एक पॉइंट ऐसा आया जब हमने क्या किया था, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों अप्लाई कर दिया। क्या किया, थर्ड पॉइंट क्या आया, जब इलेक्ट्रिक फील्ड भी अप्लाई हुआ और जब मैग्नेटिक फील्ड भी अप्लाई हुआ। ऐसी कंडीशन में हमें कौन सा पॉइंट मिला, कैथोड रेज, जब कैथोड रेज से जब ट्यूब निकली, सॉरी कैथोड रेज से जब रेज निकली, तो हमें कौन सा पॉइंट मिला, एकदम वाई वाला, मतलब वो एकदम स्ट्रेट गई। क्यों? क्योंकि ऊपर जो फोर्स था वो इलेक्ट्रिक फील्ड था, नीचे जो फोर्स था वो मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फोर्स था, मैग्नेटिक फील्ड था बेसिकली। तो जो ये रेज थी ना, ना तो वो ऊपर डिफ्लेक्ट हुई, वो ना नीचे डिफ्लेक्ट हुई, वो एकदम बीच में गई और एकदम स्ट्रेट जाके हमें कौन सा पॉइंट मिल गया, वाई पॉइंट। तो इस तरीके से हमें ये तीन पॉइंट मिले, ठीक है। और इस तरीके से जब इन्होंने डिफ्लेक्शन देखा, सर जे जे थॉम्सन ने जब डिफ्लेक्शन देखा ना इलेक्ट्रॉन्स का, बेसिकली रेज ऑफ इलेक्ट्रॉन का, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन का, या मैं बोलूँ कैथोड रेज का, जब इन्होंने डिफ्लेक्शन देखा एक बार तो मैग्नेट की तरफ, एक बार इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ, तो इन्होंने सारी कैलकुलेशन करके क्या पॉइंट निकाला, ई बाई एम रेशियो क्या निकाला उसका, 1.76 multiply by ten raise to the power eight coulomb per gram, coulomb per gram. ये जो टॉपिक था बेसिकली सर जे जे थॉम्सन ने क्या-क्या खोज करी, क्या-क्या एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट बताए, वो यहीं तक ही थे। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे कि भाई क्या मास था इलेक्ट्रॉन्स का, क्या उस पे चार्ज थे, कैसे उसके चार्ज की डिस्कवरी हुई, ये सब चीजें हम पढ़ेंगे अब नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।